चलिए गाइस बात करते हैं सैमसंग M31s और Poco M2 Pro की। मुझे पता है आप में से काफी सारे लोग कंफ्यूज हैं, बहुत सारे कमेंट्स मुझे आ रहे हैं ये क्वेश्चन पूछने के लिए कि इन दोनों फोन्स में से कौन सा फोन लेना चाहिए। अब शुरुआत करूं तो पहले प्राइसिंग का बहुत बड़ा डिफरेंस है। Poco M2 Pro अगर आप बात करेंगे तो सिर्फ चौदह हजार से शुरू हो जाता है। हालांकि सेम वेरिएंट अगर आप कंपेयर करना चाहते हैं तो थोड़ा सा प्राइस का डिफरेंस कम हो जाता है। अब छह जीबी एक सौ अट्ठाईस जीबी का जो वेरिएंट है वो इसका आपको सत्रह हजार का देखने के लिए मिलेगा। वहीं इसका जो बेस वेरिएंट है सैमसंग का, सैमसंग M31s, वो साढ़े उन्नीस का है, छह जीबी एक सौ अट्ठाईस जीबी वेरिएंट, तो वहां पर आता है पच्चीस सौ रुपए का डिफरेंस। तो पहला comparison तो यही है यार कि अगर आपके पास बजट इतना नहीं है और अगर सिर्फ पंद्रह सोलह हजार की प्राइस में आपको फोन लेना चाहते हैं और सत्रह हजार तक भी आपको जाने की जरूरत नहीं है, तो आप छह जीबी चौंसठ जीबी वाला वेरिएंट ले सकते हैं Poco M2 Pro का, जो कि आपको पंद्रह हजार में देखने के लिए मिल जाएगा। लेकिन सिर्फ प्राइस की हम बात नहीं करेंगे, इसके बाद और काफी बड़ा एक comparison हम करेंगे और हर एक चीज को कंपेयर करके यहां पर बताने की कोशिश करूंगा कि एक्चुअली में कौन सा फोन यहां पर बेहतर है। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना मत भूलिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करो यार। बहुत सारी इंटरेस्टिंग वीडियोस ऑलरेडी दोनों फोन्स पर हैं चैनल पर, आप उनको जाकर चेकआउट कर सकते हैं। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो इनके बॉक्सेस को रख देते हैं साइड में, इनका तो यहाँ पर कोई काम है नहीं, दोनों रिटेल बॉक्सेस हैं। मैं आपको एक चीज बता दूं कि कोई भी रिव्यू यूनिट नहीं है, दोनों को मैंने खुद खरीदा है, तो ये ओनेस्ट ओपिनियंस होने वाले हैं, कोई भी मैं बायस नहीं हूं किसी भी फोन के लिए। हर एक चीज के लिए आपको सीधा सही जवाब दूंगा कि कौन सा फोन बेहतर है। सबसे पहले प्राइसिंग का मैंने आपको बता दिया, वेरिएंट्स मैंने आपको बता दिया। अब मैं बात करता हूं इन दोनों फोन्स के लुक्स की और बिल्ड क्वालिटी की और डिस्प्ले क्वालिटी की। तीन चीजें हैं यहां पर जिसकी एक एक करके बात करूंगा। लुक्स की अगर मैं बात करूं यार, देखो बहुत ही ज्यादा पर्सनल प्रेफरेंस है और मैं ये इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि मेरे को दोनों फोन्स बहुत अच्छे लगे हैं। अब हो सकता है आपको ये वाला ज्यादा बेहतर लगे दिखने में, जो कि डबल कलर्स के साथ आता है। यहां पर ग्रेडियंट डिजाइन है जो कि अगेन डबल कलर्स है, लेकिन वो स्मूथली ऐसा ग्रेडियंट की तरह मिक्स हो जाते हैं। और यहां पर अगर आप देखेंगे तो साइड में आपको क्वाड कैमरास देखने के लिए मिलते हैं, यहां में सेंटर में मिलते हैं। तो दोनों का डिजाइन काफी डिफरेंट है, हालांकि फिंगरप्रिंट सेंसर दोनों में साइड माउंटेड मिलता है। तो ये है इन दोनों के डिजाइन में डिफरेंस जो कि आपको देखना है। मुझे पर्सनली अगर मैं बात करूं, डिजाइन जो है वो दोनों ही फोन्स का काफी अच्छा लगता है। बिल्ड क्वालिटी, हालांकि बिल्ड क्वालिटी में बड़ा डिफरेंस है। बिल्ड क्वालिटी अगर आप पोको की देखेंगे तो आपको काफी बेहतर मिलती है। यहां पर कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास दिया गया है बैक में camera लेंस के ऊपर और फ्रंट में, मतलब पूरा अच्छे से कवर किया गया है फोन को। हालांकि फ्रेम जो है वो प्लास्टिक का है। अगर मैं सैमसंग M31s की बात करूं तो यहां पर फ्रंट में आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री की प्रोटेक्शन मिलती है, फाइव की नहीं है। बैक में आपको ग्लास्टिक डिजाइन मिलता है जो कि ग्लास प्लस प्लास्टिक जैसा कुछ है। camera ग्लास पर कौन सी प्रोटेक्शन है ये भी मेंशन नहीं किया गया है। तो ओवरऑल अगर मैं बिल्ड क्वालिटी की बात करूं तो यहां पर Poco M2 Pro बहुत आगे है। लेकिन एक चीज आपको बोलना चाहूंगा कि काफी सारे लोग जिन्होंने फोन को यूज नहीं किया लेकिन अपने ओपिनियंस दे रहे हैं, उनका ये मानना है कि यार ये एक्चुअली में प्लास्टिक ही है, पहले भी एम सीरीज में आपको प्लास्टिक मिलती है। अब मैंने एम सीरीज के बहुत सारे फोन यूज किए हैं, ऑलमोस्ट सारे फोन यूज किए हैं, और ये चीज मैं आपको बता सकता हूं दोस्तों कि इस फोन की जो बिल्ड क्वालिटी है वो एक्चुअली में बहुत बेटर है और एक्चुअली में जब आप इसको पकड़ते हैं ना तो प्लास्टिक जैसा फीलिंग भी नहीं आता। तो यहां पर बिल्ड क्वालिटी का डेफिनेटली डिफरेंट डिफरेंस है अगर आप सैमसंग के पुराने फोन से कंपेयर करते हैं।
दूसरी चीज, अब डिस्प्ले की बात करें, डिस्प्ले बहुत बड़ा फैक्टर है। अगेन डिस्प्ले साइज की बात करूं तो यहाँ पर Poco M2 Pro में बड़ा डिस्प्ले मिलता है, 6.67 इंचेस का full HD plus IPS LCD display है। लेकिन Samsung M31s में आपको एक बेटर डिस्प्ले मिलता है क्योंकि 6.5 इंचेस का super AMOLED full HD plus display है। यहाँ पर सीधा ओपिनियन है कि सैमसंग का जो डिस्प्ले है वो बहुत बेटर है क्योंकि वो एमोलेड डिस्प्ले है, कम battery यूज करता है और फिर भी आपको बेटर कलर्स प्रोवाइड करता है। उसी के साथ अगर आप ब्लैक्स देखेंगे, अगर आप डार्क मोड यूज करते हैं, वीडियोस देखते हैं, उस टाइम काफी बेटर एक्सपीरियंस आपको सैमसंग में देखने के लिए मिलता है। यहां पर क्लियर कट comparison आप देख सकते हैं कि जो ब्लैक्स हैं वीडियो के अंदर वो Poco M2 Pro में उतने अच्छे नहीं दिख रहे जितने Samsung M31s में दिख रहे हैं। और नोच की अगर आप बात करें तो दोनों ही डिस्प्लेस में आपको सेंटर में पंच होल नोच देखने के लिए मिलती है, लेकिन सैमसंग की नोच अगेन छोटी है as compare to Poco M2 Pro। तो ओवरऑल जो आपको स्क्रीन टू बॉडी रेशियो है वो भी ज्यादा मिलता है सैमसंग के अंदर। तो डिस्प्ले मैं बोलूंगा कि यार सैमसंग का काफी बेटर है as compare to Poco M2 Pro। चलिए बात करते हैं दोनों ही फोन्स की battery लाइफ की और चार्जिंग की। तो पहले तो आपको बता दूं कि Poco M2 Pro में आपको 5000 mAh की battery मिलती है, वहीं Samsung M31s में आपको 6000 mAh की battery मिलती है जो कि 1000 mAh ज्यादा है। और इंटरेस्टिंग फैक्टर यहां पर यह है कि 6000 mAh की battery के साथ भी ये फोन हल्का है as compare to Poco M2 Pro। Poco M2 Pro यहाँ पर 209 ग्राम्स का है, 209 ग्राम्स, यहाँ पर Samsung M31s 203 ग्राम्स का है। हालांकि डिफरेंस थोड़ा सा है, लेकिन एक्चुअली में इसको आप फील कर सकते हैं जब आप फोन्स को यूज करते हैं। चार्जर्स की बात करूं तो बॉक्स के अंदर आपको Poco M2 Pro के साथ 33 वोल्ट्स का चार्जर मिलता है, वहीं पे Samsung M31s के साथ आपको 25 वोल्ट्स का चार्जर मिलता है। तो अगेन चार्जिंग में भी डिफरेंस है। हालांकि एक चीज मैं आपको बोलना चाहूंगा कि Poco M2 Pro का मैंने चार्जिंग टेस्ट किया था, मैंने नोटिस किया दोस्तों कि battery जो है वो बहुत ज्यादा फास्ट नहीं चार्ज होती और 33 वोल्ट्स वाला ऐसा मजा सा नहीं आता। लगभग एक घंटा चालीस मिनट मेरे को लग गए थे और इतने ही टाइम में ऑलमोस्ट Samsung M31s भी चार्ज हो जाता है अगर आप पूरा 100% चार्ज करना चाहते हैं इसके 25 वोल्ट चार्जर के साथ। तो चार्जर का डिफरेंस जो था वो तो यहां पर खत्म हो गया। battery लाइफ की अगर आप बात करें तो बहुत ही बड़ा डिफरेंस है। अब ये जो 6000 mAh की battery है वो बहुत बेटर battery बैकअप आपको प्रोवाइड करती है एज कंपेयर टू 5000 mAh की battery जो कि आपको Poco M2 Pro में प्रोवाइड करती है। अब यहां पर डिफरेंस के दो बड़े कारण भी हैं। एक, इसका डिस्प्ले थोड़ा सा छोटा है, 6.5 इंचेस का है, तो वहां पर डिफरेंस आता है। दूसरी चीज यहां पर सुपर एमोलेड डिस्प्ले जैसे कि मैंने आपको पहले बताया वो कम battery कंज्यूम करता है, उसकी वजह से भी इसका battery बैकअप आपको बेटर देखने के लिए मिलता है। चलिए बात करते हैं प्रोसेसर की दोस्तों, बात करते हैं gaming की और performance की। अगर डे टू डे यूसेज में अगर आप फोन को यूज करते हैं तो पहली चीज तो आपको ये सोचना है कि आपको फोन पर gaming कितनी करनी है, क्योंकि अगर आपको gaming करनी है तो आपके लिए एक बहुत बड़ा डिसअपॉइंटमेंट होगा Samsung M31s को लेना, क्योंकि इसके अंदर जो प्रोसेसर आपको मिलता है वो बहुत टाइम से सैमसंग बहुत सारे फोन्स में यूज कर चुका है। Exynos का 9611 जो कि बहुत पुराना हो चुका है। हालांकि मैं ऐसा नहीं बोल रहा कि अच्छी gaming नहीं करता, लेकिन ये बहुत ही जल्दी हीट हो जाता है और performance जो है वो नीचे आ जाती है।
As compare to Poco M2 Pro इसमें अगर आप gaming करेंगे तो पहली चीज ज्यादा बेटर gaming एक्सपीरियंस है, दूसरी चीज इसमें ज्यादा लंबे टाइम के लिए आप gaming कर सकते हैं, फोन हीट नहीं होता और ज्यादा लंबे टाइम के लिए फोन की जो gaming performance है वो अच्छी रहती है। दूसरी चीज डे टू डे performance की अगर मैं बात करूं तो ज्यादा डिफरेंस आपको नहीं मिलेगा। इवन अगर आप मल्टीपल ऐप्स यूज करना चाहते हैं, आप सोशल मीडिया यूज करें या फिर कॉलिंग के लिए फोन को यूज करें, मैसेजेस करते हैं, जो भी करते हैं, डे टू डे यूसेज में आपको दोनों ही फोन्स में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली। लेकिन अगर आप एक गेमर हैं, हालांकि अगर आप पबजी खेलते हैं तो Samsung M31s आपको 60 FPS gaming करने का ऑप्शन देगा बाय डिफॉल्ट, जो कि Poco M2 Pro आपको नहीं देता। स्टिल मैं बोलूंगा अगर आप गेमर हैं तो Poco M2 Pro लीजिए, क्योंकि इसमें एक्चुअली आप ज्यादा लंबे टाइम के लिए gaming कर सकते हैं, इसमें वो नहीं कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं cameras की। दोस्तों cameras की अगर आप सिर्फ स्पेसिफिकेशन ही देख लेंगे तो आप ये देख पाएंगे कि Samsung M31s काफी आगे निकल जाता है। Samsung M31s में आपको Primary Camera 64 मेगापिक्सल का मिलता है, जो कि इसमें सिर्फ 48 मेगापिक्सल का है। उसके बाद जो अल्ट्रा वाइड camera है वो Samsung M31s में आपको 12 मेगापिक्सल का मिलता है, जो कि पोको में आपको 8 मेगापिक्सल का मिलता है। मैक्रो camera यहाँ पर दोनों ही फोन्स में आपको 5 मेगापिक्सल का दिया गया है और डेप्थ सेंसर अगेन यहाँ पर Samsung M31s में 5 मेगापिक्सल का है as compare to Poco M2 Pro जहां पर 2 मेगापिक्सल का है। फ्रंट cameras की बात करें तो सिंगल cameras हैं, लेकिन Poco M2 Pro में आपको सिर्फ 16 मेगापिक्सल का मिलता है as compare to Samsung M31s जहां पर आपको 32 मेगापिक्सल का camera मिलता है। तो सिर्फ अगर आप स्पेसिफिकेशंस देख लें तभी आप बता सकते हैं कि Samsung M31s काफी आगे है। और क्योंकि मेरे पास दोनों फोन्स हैं, मैं दोनों फोन्स को यूज कर रहा हूं, cameras भी मैंने यूज किए हैं, तो ये चीज मैं आपको कंफर्म भी कर सकता हूं कि Samsung M31s की camera performance मुझे बहुत ही ज्यादा अमेजिंग लगी है। जब मैंने इसका फर्स्ट इंप्रेशंस अनबॉक्सिंग किया था उसी टाइम आपको बता दिया था कि इसकी camera performance बहुत ही ज्यादा अमेजिंग है। अगर आप फ्रंट camera की बात करें, रियर camera की बात करें, मुझे लगता है कि काफी अच्छे cameras अपने साथ लेके आता है। इवन फ्रंट camera से आप 4K 60 FPS recording कर सकते हैं, रियर camera से भी 4K recording कर सकते हैं, जो कि आप इसमें भी कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको फ्रंट camera से 4K shoot करने का ऑप्शन नहीं मिलता। कुछ camera फीचर्स की बात करें तो स्लो मोशन आप दोनों फोन से रिकॉर्ड कर सकते हैं, फ्रंट और रियर camera से। सैमसंग के अंदर आपको सिंगल टेक का एक बहुत ही अमेजिंग फीचर मिल जाता है। उसी के साथ सैमसंग में आपको AR डूडल का सपोर्ट भी मिलता है, AR इमोजीज का सपोर्ट भी मिलता है camera के अंदर। अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस की बात करूं तो सैमसंग वाला जो फोन है वो ज्यादा एरिया कैप्चर करता है as compare to Poco M2 Pro। Again front camera की अगर मैं बात करूं उसमें हालांकि दोनों में अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस नहीं है, स्टिल जो सैमसंग वाला फोन है वो ज्यादा एरिया आपका कैप्चर करता है as compare to Poco M2 Pro। तो cameras में काफी ज्यादा एडवांटेज आपको Samsung M31s में मिलता है as compare to Poco M2 Pro, जो कि बुरा नहीं है, इसके cameras भी अच्छा परफॉर्म करते हैं। 48 मेगापिक्सल का camera काफी अच्छी डिटेल्स कैप्चर कर देता है, पोर्ट्रेट मोड भी काफी अच्छा मिलता है। स्टिल मैं प्रेफर करूंगा cameras में Samsung M31s को।
ये फ्रंट camera का एक वीडियो सैंपल है गाइस, जो कि दोनों ही फ़ोन के फ्रंट camera से रिकॉर्ड हो रहा है फुल एच डी 30 FPS quality में।
अगर मैं फ़ोन में दिखने की बात करूं तो Samsung M31s में काफ़ी अच्छे कलर्स हैं, Poco M2 Pro में मुझे काफ़ी रेडिश कलर्स दिख रहे हैं और जो पीछे का एक्सपोजर है वो पोको में थोड़ा बेहतर एडजस्ट हो रहा है as compare to Samsung M31s।
चलिए दोस्तों यूजर इंटरफेस की बात कर लेते हैं, सॉफ्टवेयर की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहला बड़ा डिफरेंस यहाँ पर यह है कि Poco M2 Pro में आपको कुछ प्राइवेसी इश्यूज देखने के लिए मिल जाते हैं, कुछ ऐसी ऐप्स मिलती हैं जो कि गवर्नमेंट ने बैन कर दी हैं, चाइनीज ऐप्स हैं और वो अभी तक नहीं निकली है, कोई ऐसा अपडेट नहीं आया है, तो उस वजह से हो सकता है कि आप Poco M2 Pro को ना लेना चाहें। काफी सारे ऐसे लोग हैं जो शायद इसी रीजन की वजह से इस फोन को नहीं लेना चाहेंगे। ऐसी कुछ प्रॉब्लम आपको सैमसंग में देखने के लिए नहीं मिलती, क्योंकि यहाँ पर कोई भी ऐसी प्री इंस्टॉल्ड ऐप नहीं है जिसको जो गवर्नमेंट ने बैन कर दी है या फिर जिसको आपको अनइंस्टॉल करना पड़ेगा। यूजर इंटरफेस की बात करूं तो दोनों ही फोन का काफी यूजर फ्रेंडली है। सैमसंग का जो वन यूआई है वो काफी ज्यादा इंप्रूव हो चुका है। काफी सारे लोगों का नोक सिक्योरिटी के रिगार्डिंग क्वेश्चन है कि इसमें नोक सिक्योरिटी है या नहीं, तो उनके लिए मेरा जो जवाब है वो यही है कि नोक सिक्योरिटी इसमें है, लेकिन इसमें सिक्योर फोल्डर आपको नहीं मिलता। तो आपको देखना है कि आप किस चीज के लिए नोक सिक्योरिटी को यूज करना चाहते हैं। अगेन स्मूथनेस की बात करूं तो मुझे पर्सनली Samsung M31s का यूआई ज्यादा स्मूथ लगा है। यूआई के फीचर्स को अगर आप कंपेयर करना चाहते हैं तो आप दोनों फोन्स की टिप्स एंड ट्रिक्स वाली वीडियोस देख सकते हैं। 40-40 फीचर बेस्ट फीचर्स दोनों फोन्स के मैंने वहां पर बताए हैं, लेकिन अगेन मैं आपको बता दूं कि ज्यादा डिफरेंस आपको नहीं मिलेगा। दोनों फोन्स में जो भी इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं वो दोनों फोन्स में आपको मिल जाएंगे। फेस अनलॉक और फिंगरप्रिंट सेंसर की स्पीड्स की अगर मैं बात करूं, फेस अनलॉक की स्पीड बहुत ही ज्यादा सिमिलर है। अगर यहां पर आप देखेंगे बिल्कुल भी आप कंपेयर नहीं कर पाएंगे, दोनों की ऑलमोस्ट सिमिलर है और दोनों की बहुत अच्छी है। फिंगरप्रिंट सेंसर की स्पीड हालांकि अगर आप कंपेयर करना चाहते हैं तो Samsung M31s की थोड़ी सी फास्ट है, अगेन ज्यादा डिफरेंस नहीं है। तो उसके बेस पे मैं बोलूंगा कि आप डिफरेंशिएट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि दोनों में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर जो है वो साइड में देखने के लिए मिलता है, तो वो भी एक अच्छी चीज है जो कि आपको दोनों ही फोन्स में देखने के लिए मिल जाती है। एक और बेनिफिट की अगर मैं बात करूं तो Poco M2 Pro में आपको IR blaster देखने के लिए मिल जाता है, जो कि आपको सैमसंग में नहीं मिलता। हालांकि मुझे नहीं लगता कि वो किसी के लिए फोन लेने या ना लेने का रीजन हो सकता है, स्टिल आप उस चीज को कंसिडर कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं ओवरऑल रिजल्ट की, और मैं आपको बताता हूं कि मेरे हिसाब से कौन सा फोन ज्यादा बेटर है। तो पहली चीज तो मैंने साफ-साफ आपको बताई कि अगर आपका बजट जो है वो सिर्फ 15-16 हजार का है तो बिल्कुल भी आपको ज्यादा उसको बढ़ाने की जरूरत नहीं है। आप जाइए Poco M2 Pro ले लीजिए, बुरा फोन नहीं है, आप बहुत ही ज्यादा इंप्रेस्ड होंगे, बहुत ही ज्यादा मजा आएगा आपको। सेकंड चीज, अगर आप एक हाई एंड गेमर हैं तो आप Samsung M31s की तरफ मत देखिएगा, क्योंकि इसमें ज्यादा टाइम gaming नहीं आप कर पाएंगे। Poco M2 Pro को आप चूज कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आपकी कोई भी प्रेफरेंस है, अगर आप कैमरास यूज करना चाहते हैं, अगर आप ज्यादा वीडियोस देखते हैं, डिस्प्ले आपके लिए ज्यादा मैटर करता है, तो आपके लिए Samsung M31s ज्यादा अच्छी ऑप्शन है, आपको Samsung M31s लेना चाहिए। तो अभी के लिए इस वीडियो में यही था दोस्तों, मैंने आपको साफ-साफ बताया कि आपको कौन सा फोन लेना है, हर चीज पर आपको कंपेयर करके बताया। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। कुछ भी सवाल है, और भी कुछ पूछना चाहते हैं दोनों फोन्स के बारे में तो आप नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हैं, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि ऐसी वीडियोस आपके लिए बनाते रहते हैं हम। तो इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।